साथ्यों, नई सुविधाओं के लिए, नई व्यवस्ताओं के लिए, रिफॉर्म्स बहुत जरूरी हैं, हम पिछली सताब्दी के कानून लेकर के अगली सताब्दी का निर्मान नहीं कर सकते हैं, जो कानून पिछली सताब्दी में बहुत उप्योगी हुए, वो अगली सताब्दी के लिए बोज़ बन जाते हैं, और इसलिए, रिफॉर्म इलगातार प्रक्रिया होनी चाहिए, लोग अक्सर सवाल पुस्ते हैं, कि पहले की तुलना में अब हो रहे रिफॉर्म, जादा बहतर तरीके से काम क्यों करते हैं, पहले की तुलना में अब अलग क्या हो रहा है, कारण बहुती सीधा है, पहले reforms टुकड़ों में होते थे, कुछ सेक्टरों, कुछ विभागों को ध्यान में रख्के होते थे, अब एक संपुनता की सोचम से reforms किये जा रहे हैं। अब जैसे शेहरों के विकास के कोई हम ले ले, शेहरों के विकास के लिए हमने चार स्तरों पर काम किया है। बीते समय से चली आ रहे है समस्यों का समाधान हो, जीवन जादा से जादा सुगम हो, जादा से जादा निवेश हो, और शेहरों की व्यवस्ताओं में आधूनिक टक्नलोजिक आउपियोग अधिक हो। भाई और वहनों, रियल एस्टेट सेक्टर की क्या स्थिती थी? इससे हम भली भाती परिचित है। गर बनाने वालों और गर खरीदारों के बीच भरोसे की एक खाई आ चुकी थी। कुछ गलत नियत वाले लोगों ने पूरे रियल एस्टेट को बद्दाम करके रखा था। हमारे मद्दंबर को परेशान करके रखा था। इस परेशानी को दूर करने के लिए रेरा का कानून लाया गया। हाल में कुछ रिपोर्ट जो आई है वो बताती है कि इस कानून के बाद मिडल क्लास के घर तेजी से पूरे होने शुरू हुए हैं। इसी तरह हमारे शहरों में एक और बड़ी समस्या है बड़ी संख्या में खाली पड़े घरों की। यह तम है जब बड़ी आबादी को किराय पर घर मिलने में भी परेशानी होती है। इस समस्या को दूर करने के लिए भी एक मोडल कानून बनाकर राज्यों को दिया जा चुका है। साथियों शहरों का जीवन आसान बनाने के लिए आधुनिक पब्लिक ट्रांस्पोर्ट से लेकर हाउसिंग तक चौत अरफा काम चल रहा है। यहां आगरा से ही प्रधानमत्री आवास योजना की शुरुवात हुई थी। इस योजना के तहट शहरी गरीबों के लिए एक करोड से ज़्यादा गर स्विकृत हो चुके हैं। शहर के मद्यमबर के लिए भी पहली बार गर खरिद्ने के लिए मदद की जा रही है। अब तक साड़े बारा लाग से ज़्यादा शहरी मद्यमबर के परिवारों को भी गर खरिद्ने के लिए लगबग 28,000 करोड रुपिये के मदद दी जा चुकी है। अमृत मिशन के तहट देश के सेंक्डों शहरों में पानी, सीवर जैसे इंफास्रेक्टर को अपग्रेड किया जा रहा है। शहरों में सार्वजनिक टॉइलेट्स की बहतर सुविदाय हो। बेस्ट मैनेजमेंट की आधुनिक व्यवस्ता हो। वेस्ट मैनेजमेंट को प्रायोरिटी देने के तरीके हो। इसके लिए स्थानिय निकाओं को मदद दी जा रही है। भाईव और भेनों, आज शहरी गरीब को मुप्त इलाज मिल रहा है। और मद्यमबर को सस्ती दवाई मिल रही है। सस्ती सरजरी उपलब्द कराई जा रही है। सरकार की कोशिसों से बिजली से लेकर मोबाईल फोन तक उस पर खर्च बहुत कम हुआ है। एजुकेशन लोन से लेकर होम लोन तक ब्याज की दरे कम की गई है। ये भी पहली बार हुआ है जब रेडी, ठेले, ठेरी वाले छोटे उद्यमों को बैंकों से सस्ता रण उपलब्द कराया गया है। यही तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास है। कि अ विए गगाई लोन से लेक कि उना का विकाम है। झाल झाल